लोग ने देखा का कॉंचा इस लेक्चर में देखते हैं के बारे पढ़ेंगे सब्सक्राइब करते हैं क्या होना चाहिए अगर आप लोग उन्हें कोई क्रिकेट मैच कभी देखा हो तो इक बॉलर जो बॉलिंग कराता है एक शोर से बॉलिंग कराता है और वो बॉल कि इस तरह से मूब करती है यहां से बॉल बॉल फेंकता है और यहां पर एक टिपक खाना के बाद बैट्समें के पाई जाती है बहुत के इसमें डारेक्ट जाती है तो कहीं पर ऐसा नहीं होता कि बॉल किसी एक पॉइंट पर गाइब हो जाए और रचानक से दिखाई देने लेगी उसको हम रिप्रेजेंट ऐसे करेंगे बॉल आई और इस पॉइंट पर गाइब होगी और फिर यहां पर बॉल आए और यहां से दिखाई दे लिए तो कभी भी यह केस कभी नहीं होगा कि अगर हम क्रिकेट बॉल फेंके तो हम इसा इस पर में जाएगा यहां से जा अगर व्युद्न आधि इस तरह की इस तरह कि पी हीवियर कें यहां पर दूसरी में एपना इसको बना सका हो लेकिन दूसरी वाले केस्प जाए यहां से तक मेरे को अब फैन उठाना पढ़ता है और यहां से मैं सूरू करता हूं अब इस बेवर को कंटिनेज़ अगे करते हैं इसको डिसकंटेनियोश इकते हैं जो दिस खंडिनिस गगए दिटलिश इस गई-टिऩ के साथ मैं में ने लास्ट रहत से फॉस्टिंट देखें ला मैं खोन से उन में कुछ फॉन च्राइब कुछ ऐसा धान क्यों हो चुंप उन डेख यहां परदा यहाँ गाईब हो रहा, यहाँ गाईब हो रहा है यहां मैं value नहीं पता, इस point c पर value नहीं पता एक function जिसके graph यह है b एक ऐसा function जो इस c point पर को दूसरा value लेता है, fc कुछ और लिए f c point कि तीज तरह कि अंदेगा कुछ ऐसे फंक्शन देखे थे जो किसी एक पॉइंट पर इंफिनिटी को जा रहा थे कि यह लाइन कुछ ऐसे फंक्शन थे लुए कि यह आए जो एक इंफिन दूए निक्सेट्स भी से मिंफिन पॉजार है यह जार शेयर से बींफिन पॉजार कुछ ऑगशन ऐसे थे और इस तरह एक फंक्चन देखाते हैं fx equal to x square इस तरह के फंक्चन हमने देखें तो बात किरते हैं इन फंक्शन के बारे में जब मैं यह फंक्शन बनाता हूं हैं जब यहां पर देंदों कि यहां पर रकूरा द्रकार। मुस्ट रहा है आप दूसरा फंद्रकाई प्रकूर्ट था पर पढ़ने पर ध्या पोथिते हैं स्बूर्स संसद्द चाहिए 6raction तो ऐसा कुछ था कि यहां पर है कि यह सब फंक्शन हमें देखे थे तो इन फंक्शन में मैं हमेशा अगर मैं A B C D और G सब्सक्सां में हमेशा आपने पतना पर किसी ट् referrals पर देजी कि यह से बुड़र अबकी की को सब्सक्राइब कि में धनरं भश्राइबंस फश्राइव दर्व पर हकर सकता हों। कि यह सकता फ़े इस को क functions तो पार में बात करते हैं और उसके बार में आपको इस फंसिंट की डियाफिनिशन होगा तो हम देखते हैं किस तरह की डिसकेंटिनूटी हमें देखने को मिल लिए है नमबर फर्स्ट करता है यह सी पॉइंट पर कोई भी इसके इसका कोई पॉइंट नहीं है इसे हम कहते हैं रिमुवेबल रिमुवेबल डिसकेंटिनूटी फिगर एंप्रेजेंट्स रिमुवेबल डिसकेंटिनूटी फिगर भी फिगर भी में क्या हो रहा है यह जाहर है इस सी पॉइंट में कुछ और पॉइंट आ रहा है अगें यह वाले पॉइंट को रिमुवेबल डिसकेंट पर तो इसको अम क्या कहेंगे अगें वाले बिट कर ने जाहिए फिगर आप में आमने देका रिमुवेबल डिसकेंट फिगर भी डिमुवेबल डिसकेंट पर यहां पर शी वाला पार रिंगों करके आमने किसी दूसरे पार्ट में डाना विगर फिगर पीज ऑन न्ववेबल लूसरे मुवेबल डिसकेंट पर विगर झ एकलद से किसी एक पॉईट पर इंपिनिटी को जा लेकिते हैं से फिगर टी पी एंपिकर टी अलसो अलसो तिस दी जोगा पर जंप करा फिर से जंप करा इसे चेंप डिगता है figure G this is jump discontinuity this is jump discontinuity figure E and F E and F these are continuous these are continuous अब continuous क्यों है इसको देखें यह कंटिनेश को नहीं था अगर हम लेप्ट एंड साइट से लिमिट देखें तो यह वाला पॉइंट इसको माल लेदा हम एल केते हैं लेप्ट एंड लिमिट एल है राइट लिमिट भी एल है लेकिन वह किसके ब्रावन नहीं है इस पर है ट्रीपैंट ही नहीं संटिफाइड मे ज़्जन उस पॉइंट पर टिपंड दूसरा इसकेश में फ़ंक्टेशन टिपाइड है लपिस्केश के बदने हैं दूसरा केस क्या होना चाहिए लेट एंड लिमिट इक्वल टू राइट लिमिट यह किसके बरावर होंते हैं अब सी के बरावर होना चाहिए और यह अब सी क्या इस वहाँ फाइने इंफिनिटिंट इन चाहिए अगर यह सब होता है तो हम कहेंगे पंशन कर्टिनियस है इसी चीज को किमें गया गञा करिके संब्सक्राव कई का सब्सक्राएं वंने क्लिक प्लें अकरप्सक्राव यह होने के लिद घौत यह संदीसिंट इन ठल्कों नर्वर्ट नंक्या 했 आंट सी अ हम कहते हैं अगर ये सब होता है तो मेंगे फंक चल्गा चूशन पॉंई जब का टीक है sparर तेक यह हम लीमित बात करता है definition की, definition of continuous function, और कॉम जी definition बात करें ? ebsileumेडड़ डेल्टा लिखनेशन तो पाता है हुआ हम और क्या का में कॉछी फंक्चर हमने क्या बोलता और ये fezi condition से पहले हम देख़ लिखते हैं हमने बोला है की फंक्चण है is continuous at the point x equal to c if limit x goes to c fx equal to fc अबची इस लिमित की बाद हम पहले लेक्टर में कर चुके है इसको कैसे दिफाइन गलना है इस लिमित x goes to c fx equal to fc इसी को हम translate करते हैं अप्सलें डिल्टा टेलिशन में तो सेम जहां दे लाओ उसको translate कैसे करें उसी को जो आप पहले लिमित में देख चुके वही चीज़ा भी हम ने कर नहीं है शुरुआत करते हैं लैट एफ रॉम एटू आर एफ कोई सेट है ए से आ function f be a function the function f is called continuous at a point c is belongs to a this function belongs to this point belongs to a and this function f is called continuous at a if क्या आना चाहिए थेखो अभी क्या आना चाहिए हमें वो डिल्टा पास है हम ये जानते है लिमित x goes to c fx is equal to fc अपिसकी definition हम जानते है इसकी definition है इसकी definition क्या है बहुरुव गिवन Absolute positive any absolute positive there is delta positive such that well fx mod of fx minus fc less constant whenever 0 less than x Karma x minus c less than delta लेकिन यहां पर हम करें हम लेकित है यहां पर पर लेकिन यहां इस केस में में ठीक है तो लिखते हैं उसको ट्रांसलेट करें एक बोलो फॉर गीवन एपसिलेंट पॉजिटिव ठीक है बहुत बढ़ी है बोलो जैने एक्जिस्ट दिटा पॉजिटी शच देड क्या इस एपन्स वें इसप्ट टिक है तो मौद एपस- C less than epsilon if mod of X minus C less than data this happens we say F is continuous at a point C so remark we say f is discontinuous and x equal to c if f is not continuous at x equal to c अब इस एफसालेंट डेपनिशन से कुछ इस एफसालेंट डेपनिशन से यूज करके हम लोग प्रूब करेंगे कि कोई function continuous है या नहीं है देखते हैं एक example देखते हैं इसी एकजामबल पर यह देखते हैं sin x और देख देखके किसी पॉइंट रजिए जिरो पर यह फंक्चिन कंटीने सही जह नहीं और टेक्स उक्वाट जिरो पर एक्वाट जिरो पर इख वेख इक्वाट जिरो जिरो प्रुद एफ डेख अट्चिनियस इसके लिए हिए पूरु करना होगा नमेक से घुन इसोकृटि दिल चैनर तो मैं एप्सलेन डेल्टा टेफिलेशन को यहां पर मुझे चाहिए तो मैं इसको ऐसे रहने देता हूं और पाकी पार्ट मैं मिटा रहा हूं ठीक है तो यह आप लोग उन्हें देख ले आपकर इसको मैं मिटाने जा रहा हूं तो लेकिन ध्यान दो मुझे पूरूब करना ह आप आपकी फेली तो तो हमें क्या करना है अम यह पूरूब करना जाते हैं अब क्लेम इस इवान तो पूरूब लिमिट एंस गोस तो जी रो तो साइन एक्स इस इकोल टो जीरो यह हम प्रूब करना है और इंफेक्ट अगर हम यह प्रूब करना जाया है क्या वर यहीं नहीं इस जनल हम यह प्रूब करना है तो कैसे गरेंगे जीरो वाला केसिम में इंफेक्ट हो जाता है वो केस और जीरो जायाँ तो सी वाला केस्पने कैसे आएगे अमरे क्लेम यह है तो फिर से में तुम मुझे क्या कोग एप्सनल रण पर इसले टिवन एप्सिलें फॉर सलद्ट है इसलें आप अपर लेक्षान स्था जाए पोजीट देश्ट इस देटा पोजीटिव्ट सचित अट किया होने सब्सक्राइब mod of x minus c less than delta implies this sin x minus sin c this is less than epsilon ठीक है अब मुझे epsilon दिया दा चुका है मुझे epsilon दिया दा चुका है so epsilon positive is given this is epsilon is given this is given now consider this part sin x minus sin c this should be written epsilon whenever mod x minus c less than delta ऐसा आमने निकालना अमने प्रूब करना देटा ला तो sin x minus sin c का फर्मुला जो ट्रिकमेटिक फर्मुला है अमने लिए उन्टों दिकला से पड़ा हुआ this is equal to 2 cos x plus c by 2 sin x minus c by 2 ठीक है यह फर्मुला हम जानते है और हम यह भी जानते कि यह जो कॉस है दो एकुलिटी जानते है कौन-कौन से हम कुछ चीजे जानते है क्या यह चीज हम जानते है cos theta is always less than equal to mod of cos theta is always less than equal to 1 और दूसरा हम इसके हुज करेंगे यहां से क्या आएगा cos x plus so this is same as 2 mod cos x plus c by 2 mod sin x minus c by 2 ठीक है this should be less than equal to this is less than equal to 1 तो यह क्या है 2 sin x minus c by 2 mod और हम यूज करेंगे देखों कि यह कि मौट x minus c जो है बहुत greater than 0 और greater than equal to 0 ठीटा यह बहुत छोटा है not x minus c जोटा है और हम जानते फॉर small values of theta this mod of sin theta is not theta तो यहां से मुझे क्या मिलेगा this is less than equal to mod x minus c by 2 तू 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 तो मुझे फाइनली के मिला which is equal to mod x minus c tick or here are a part lesser epsilon this part is less than epsilon now choose your data now we can choose our data choose delta equal to same epsilon or less than some epsilon delta equal to epsilon or you can choose delta less than epsilon by 2 तो तो यहां से अगर जब हम इस टेटेग में अपने को रिश्टिक करते हैं तो हमार पास क्या है जब भी mod x minus c less than delta है जब भी mod x minus c less than delta है यह क्या सो करता है यह सो करता है यह सो करता है X minus sign c है जब लेज देन इकल तो mod x minus c एक है और यह जो है यह यह delta से चोटा है और यह किसके पराबर है चोले के पराबर है तो X mod x minus c less than delta this implies this more sin x minus sin c less than absolute which is same as limit x goes to c sin x equal to sin c this implies sign is a continuous function that is equal to जो सब्सक्राइब है तो इसके समागया गेमिट एक सब्सक्राइब उसके सब्सक्राइब यह देखने हैं कि यह यह जो फोट लेखनी है लोग अधोर पॉन्ट पर एक एक पॉइंट पर बात करेंगे यह पूरे होल डॉमेंट पर नहीं हम यह नहीं करें कि this function f is continuous at on a function f is continuous at a point at a point c अब हम कभ कहेंगे की function continuous on this whole a इस पर बात करते हैं इस पुछिए हमने बोला में इस कंटिन की अटिन थे लोकल बिवेडिर जै लोकल फिनोमेन चिजे लोकल फिनुमेन, विकाज विकिन कुटिनुटी एक पॉइंट, नमबर बन पार, दूसरी बाद हम कब कहंगे की फंक्शन पूरे होल डॉमेन मुं कंटिने से, अगर यह एक सारे पॉइंट पर कंटिने सोगा, तो हम कहांगे फिस कंटिने सोगा है, इस पॉइंट आफ, इस पॉइंट आफ, इस पॉइंट आफ, हूला, तो अगर वो एक सभी पॉइंट पर कंटिने सोगा तो हम कहेंगे फंक्शन एप इस कंटिने सों एंट, तो पर एजकाबल जो भी हमने जोड़ते पहले एक्जक्पल देखा हैं, कि वह सभी प्रस्ट पर सभी रेल प्रस्ट पर केया है तो हम गये साइराइक से इंटूनेश और है तीक है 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 हम ने क्या के देखां हम ने देख लिए डिसकंटरिये संग्षन हम ने है उनको प्लाशिप्य में भी किया जुप इस घंटी दिए और शाथ में इन्फानाइट डिसकें रूमिटी और हमने देखा के लिचांट्रेशन हम ने आ पलाज देखा और हमने देखा की कि लोकल फिलमिना है और अगर उसे हम गलोबल तब कहिंगे पूरे में जब वह आरे और कुछ प्रॉपर्टी जिसकी एलजब्र देखते हैं क्या कैसे एलजब्रा इलजब्रा पेहिविर रिसका कि अजब्रा से मेरा मतलब है अगर मैं पास कोई दो फंक्शन है f a2r and g a2r these are two functions f and g are two functions on a domain a यहां पर domain करहा हूं यहांपर domain का मतलब f का domain और g का domain इसको कैसे कहता हुआ है इसको डिफाइन करते हैं एक प्लेजी को एफ एक्स प्लेस जी एक्स दूसरा प्रोड़क्ट अप्टू फॉक्शन एक्स इंटू जी एक्स माइनस जी एक और पार एक और चीज हम डिफेंड करें उसके लिए फॉर्ट्ट जी आपा आप दिफाइने इस फ्ली किसमें टे काने इस दोदू आपक्ट यॉर्ट्फ एक्स उप्स अपन जी अंटिशन दिशन दिशन इस थ्रू वीए कर दो शक्राइब करो ऊपर यह घ्यार अभी हम ले रहे रहेक्षब्स पर क्हा है नौ जीरो है और इस इसे सम उफ तु फॉंक्शन इस सम नौ को मौ्ट फॉंक्शन चीस तो फॉंक्शन दिफेरेंस और सप्रक्ष इस कोंशन कि एक्सर्णाइब समय यह तुम्हारा फार्ट इस दो हो और फ़यर यह जार जी एक्स ठीक है यह आप लोग प्रूब करना है नमबर वन इसे में तुम प्रूब कर सकते हो आप लोग f-g limit x goes to g f-g x equal to limit fx minus limit gx दूसरा limit x goes to c के लोग करो इसे को लो म्ठी खनकल दूसरा खब कर्षो लोग दूसरा लोग लोसरा लोग सी लूमां च ग्यूरा लोग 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 लोगर सब्सक्राइब लेकिन ये क्याबल उसी के समय है यहां पर हम एक चीज तुम्हें मान के चल रहे हैं कि दिमिक दिसी इस फाइनेट दिसी इस फाइनेट अभी हम किसी और की बात नहीं आपकर फैनेट की बात करें दिजैनेट के चीजा दूर अधनेट लिमिट एफ एंड लिमिटश पर फैनेट अगर फैनेट और इनके लिमिट एच लिमित अट इन जी की लिमिट वह भी पर वह भी बाविनेट है तो यह सब होता है कि यह तुम्हें करना है अब मैंने फाइनेट क्यों बोला इसके लिए इसका कारण है कि वह कारण यह है कि देखो अगर किसी एक इंफाइनेट हो जाए यहां पर सब्सक्राइब करने के लिए लेकिन वहां पर भी हम बात करेंगे वह दूसरी ग्लास में जब हम बात कर रहे होंगे सब्सक्राइब करते हैं कि यहां से देखें पहले वाले कंडिशन से लेमेट एक सब्सक्राइब तो यहां से अगर अगर बीक वनियस है अब पेहले वाल परचा जाएगा कि अगर यह तेस्रा बाट च्छाण बास त्सक्राइब से सब्सक्राइब कि आगर एक कि इसी पॉइंट पर जी एक्सक्राइब यह जो फंक्शन है यह भी किंटिनेस होगा उस पॉइंट सीपर कि यह इसकी अग्राति अब देख़ा क्या होता है अगर हम आध़ पास दो फंक्शन है एसे बी में और जी डूसरा वं अबी सेजे में तो देखते हैं क्या इसे अदिध दोनुफ फंक्शन हम गांटीनियेस ले रहें देखते हैं इसके लिए हिए पार कि अच्छा कि अच्छा कि कि अच्छा कि कुछ फंक्षिन एफ किसी सेट अबी में है दूसरा फंक्षन जी उसेट बीशेट सेट इसेट सी में अच्छा फंक्षिन कांपोजिशन में क्या वो कंटिनेश होगा लेक्ष एफ जी उसेट संगे फंक्षों हिंस है ठीक है कि मैं लेका है let at which continuous at x equal to a and g is let fb continuous at x equal to a and gb continuous at f of a then this g of f the g of f will be from a to c take this function composition function this will be continuous then g of f is then this will be continuous at x equal to a okay okay take the proof हमने क्या कहाया g ठीक है तो प्रूब करने के लिए भाई कोई एक एक अप्सरें तुमहांद होगे हम डेल्टा देंगे तो इस जी ओआ आपके लिए कोई एक अप्सरें ना आपने दिया ठीक है गिवन अफिलेंट पॉजिटीव थिक और दुसरी बात का है यह जो जी और अब दोनों कंटीएस है जी एंड एफ बोट अर गंटीएस फिर्स्ट वाले पार्ट में मैं क्या लेता है जी इस सुम्टेटीव जीएस अट एफकोंटीएस एफकोंटीएस इस के मतलब के बताँ इसकी मतलब है for this given option positive we get a delta positive we get a delta positive kya is delta positive लेगा such that g of y minus g of f of a this is the if y minus f of a is less than delta ठीक है कोई ठीक्के दिसमें अब यह एभी कंटिएस है यह एभी कंटिएस है और यहांको अभी हमें यह डेल्टा मिले है तो इसका इस डेल्टा के लिए मुझे कुछ डेल्टावन मिलेंगा नाव f is also continuous f is also continuous and we have this delta also अब पर देल्टा भी है तो फॉर्ट इस डेल्टा देर एक्जिस्ट देर एक्जिस्ट देर एक्जिस्ट देर एक्जिस्ट डेल्टावन पॉजिटिव का दिश्ट रिखे साथ गेले यहां इपर क्या अधिना तो हमिजे य-1 ऊह राखला को के आपयों आदेर नाव थिकल दिश्बर मैं धिस डेल्टा इस डिल्टा अब यह डिल्टा के लिए मैं क्या एक डिल्टावन देंगा F is continuous and for this delta positive there is this delta one positive such that Fx minus F a this is greater than delta if x minus x minus a less than to delta one okay so whenever this mod x minus a less than delta one this happens and whenever this happens यह पार्ट होता है तो यहां से अभी अभी दों कुभाइड करो इसका नमें इसका नाम स्टार्ट देते हूं इसका नम में डबल स्टार्ट देते हूं ठीक है combining star and double star combining star and double star this implies x minus a less than delta this implies delta 1 this implies f x minus f a less than delta or yaha se this implies g of f of x minus g of f of a is greater than epsilon and this proves the theorem this proves the theorem हमने देखा कोई function f a सभी में है दूसरा function g b सभी सभी में defined है f continuous है at a और g b continuous है f a पर तो उसका composition वो continuous होगा at x equal to a next class में हम लोग देखेंगे कुछ और प्रफर्टीज कंटिनियस फंक्शन की तो अभी हमने देखा composition of two continuous function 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 f continuous है किसी एक पॉइंट है function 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 देखेंगे a से b में है और b से c में यह function continuous था this is continuous at x equal to a this is continuous at x equal to f b f of a और हमने conclude क्या करा था हमने बोला था कि g of f this will be continuous continuous at x equal to a अब जब देखते हैं इसके लिए कैसे है कि हम जाते हैं यह साइने अग्स कि दिशीच कंटिनियस सब्सक्राइब सब्सक्राइब और हमने देखा था एक दूसरे फंक्शन है इसको मैं fx बोलता हूं दूसरा फंक्शन है जी एक्स इसकोई तू मौट फैक्स इस अप्सक्राइब दूसरा फंक्शन है जी इसकोई ना इसके आपको यह आप लोग गर्मी जाके चेक करेंगे तीक्के आपक्स कंटिनियस दन लिए फ्रम आर टुआ थिस जो फ्रम आर टू पोजिटिव था फंक्शन कोंट्व थे एक नमबर वन शाइन मौट एक्स कि नमबर दूसरा मॉड़ ऑफ साइन एक्स हम यह दो फंक्शन पर बात करते हैं और हम देखेंगे कि यह दो फंक्शन क्या है इसा होगा और मॉड़ ऑफ साइन एक्स कैसा होगा अब प्रिवेस चुर्म नबी देखी उससे बोल सकते हैं इसका ग्राफ हम देख लेते हैं और कि साइन मॉड़ एक्स का ग्राफ कैसा होगा सबसे पहले हम इस ग्राफ कैसा होता है साइन एक्स अब यह पिए पिए जाने इस ग्राफ है त्रफिक है यह यह वन है यह मैनस वन है थोड़ा अच्छा निगन इस अग्सट कुछ आशा होता है इसकी मदाशाम श्रेण मॉड़ एक्से ग्राफ नहां तो श्राफ कैसा होगा है मुद्धा है मॉड़ और श्राफ कैसा होगा लिए जिस इप उपया हुए साइने इसको बनाने के लिए मैं जब एक्सकेश बने तक पॉजितीव है उसकेस में सेम इप्र घ्राफ बन रहा है जब एक्स निगेटिव ए उसकेसमें यह वह पॉजिटीव की तरफ यह करेगा तो फिर से सही कैसा बने तो यह साइन नेक्सिव ग्राप कुछ ऐसा बना साइन मॉड़क्स कर ठीक है तो अगर तुम ग्राप से देखेंगे तो यह क्या है एक कंटिवेस फंक्शन है कि तुम यूज करोगे क्या कम पोजिशन दूसरा मॉड़ साइन एक से देखें कर दो हिरे शहां एक पुर्ण दोड़स मॉड़ साइन एक जो भी पार्ट उसकर नेगर्ट कर रहें तो यह पूंगी था ये फिरसे लोजीव दर था यह पूंगी चुल चाहिए okay as about today is about sign x a graph this is graph of not sign x and we can see that this this more sign x is continuous function and here sign not x is continuous function yeah application x scale job in a through a body